युग पुरुष माननीय नीतीश जी पर जो हमला हुआ है उसकी मैं घोर निंदा करता हूं और इसकी उच्च स्तरीय जांच हो, कहीं इसमें कोई साजिश तो नहीं है, इसकी भी जांच हो।
दिन मुख्यमंत्री nitish kumar पर जिस तरीके से हमला हुआ है बख्तियारपुर में और उसके बाद सत्ता पक्ष या विपक्ष तो लगातार इस बात को कहा रहा है कि आखिरकार मुख्यमंत्री nitish kumar की सुरक्षा में इतनी बड़ी चूक कैसे हो सकती है। मुख्यमंत्री nitish kumar जिस तरीके से उनके जो सिक्योरिटी गार्ड्स हैं तो करोड़ों रुपया उस पर खर्च होता है, विपक्ष का कहना है, और उसके बावजूद भी इस तरीके से मुख्यमंत्री पर हमला होना ये बड़ी बात है। और इसको लेकर भारतीय जनता पार्टी के विधायकों ने भी संदेह जताया है, कहा है कि साजिश के तहत मुख्यमंत्री nitish kumar के ऊपर ये हमला किया गया है। विकास पुरुष जो नाम से जाने जाते हैं मुख्यमंत्री nitish kumar, बख्तियारपुर में वो पहुंचे थे अपने, जिस तरीके से कहा जाए कि उनका गृह जिला है, और उधर अपने घर गए थे और उसके बाद वहाँ जिस तरीके से घटना घटी और उसके बाद जो तस्वीरें निकलकर सामने आई, जो विपक्ष आरोप लगाया कि सुरक्षा में बड़ी चूक हुई है, विधानसभा में मामला उठा कि डीजीपी को बर्खास्त किया जाए, कई ऐसे मुद्दे पर जो है वो मामला उठा है। लेकिन अब भारतीय जनता पार्टी के विधायक Hari Bhushan Thakur Bachol लगातार अपने बयानबाजियों से सुर्खियों में रहते हैं और उन्होंने भी यह कहा है कि मुख्यमंत्री nitish kumar के ऊपर जो हमला हुआ है ये सोची समझी साजिश के तहत उन पर हमला किया गया है। उन्होंने कहा है कि इसकी उच्च स्तरीय जांच होनी चाहिए। क्या कुछ कह रहे हैं Hari Bhushan Thakur Bachol, सुनिए उनके।
क्या है, क्या माना जाए कि मुकेश सहनी के जो मंत्रित्व काल का जो समय था उसमें कई गड़बड़ियां हुई हैं।
अरे रखने तो दीजिए ना, तब ना करिएगा।
ये गौशाला से संबंधित है और ध्यानाकर्षण प्रस्ताव है। गौशाला के जमीन को जो लोगों ने अतिक्रमण कर लिया है उससे संबंधित है। अब इस पर जो वक्तव्य आए, जहां तक मुकेश सहनी जी का सवाल है, कुर्सी पर रहते हुए भी सहनी समाज का भी कल्याण नहीं कर सके, आपने समाचार पत्रों में देखा, देखा होगा। और आगे कल bihar के विकास पुरुष, युग पुरुष माननीय नीतीश जी पर जो हमला हुआ है उसकी मैं घोर निंदा करता हूं और इसकी उच्च स्तरीय जांच हो, कहीं इसमें कोई साजिश तो नहीं है, इसकी भी जांच हो।
आपको लगता है कि कोई साजिश हो सकती है?
क्यों नहीं, बड़े लोग हैं, इति-, bihar के विकास पुरुष हैं, इतिहास पुरुष हैं, bihar को उन्होंने ऊंचाई दी है, बहुत कुछ भी हो सकता है। इसकी जहां तक हो गहराई से जांच की जाए।
नहीं, सुरक्षा व्यवस्था पर भी तो सवाल खड़े होते हैं। सुरक्षा व्यवस्था पर जब सीएम सुरक्षित नहीं है।
रमन थोड़ा पीछे हट।
सीएम सुरक्षित हैं और ये क्या है इसकी जांच की मैं मांग करता हूं और निश्चित रूप से इस पर जांच होकर के कठोर से कठोर कार्रवाई, स्पीडी ट्रायल चला करके जो दोषी हो उस पर हो।
पॉलिटिकल साजिश नजर आती है।
राजनीतिक साजिश लग रहा है आपको, क्या लग रहा है?
nitish kumar ऐसे पर्सनालिटी के साथ कुछ भी हो सकता है।